हाय फ्रेंड, JYOTI KITCHEN में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको super healthy tasty two in one dessert की रेसिपी बताऊंगी, वह भी बिना चीनी, बिना गुड़ और बिना मिश्री के। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। चलिए शुरू करते हैं हेल्दी दलिया और मैंगो का टेस्टी डेजर्ट बनाना। ये दो बड़े चम्मच मैंने देसी घी डाल दिया है। अब इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे, काजू, बादाम, पिस्ते। इसकी मात्रा कम ज़्यादा टेस्टी के हिसाब से आप कम कर सकते हैं। आँच को बिल्कुल लो रखें, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। फ्राई करने से, डालने से बहुत बढ़िया डेजर्ट में स्वाद आता है, क्रंची टेस्ट आ जाता है इसमें। अब ये फ्राई हो चुके, इसे निकाल लेंगे। अब चिरौंजी डालेंगे और मगज के बीज डालेंगे, क्योंकि वो जल्दी फ्राई हो जाती है, इसलिए मैंने बाद में डाले हैं। इसे भी अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो वो डाल सकते हैं आप। किशमिश डालेंगे। किशमिश भी लास्ट में इसलिए डाले क्योंकि जल्दी फ्राई हो जाते हैं। ज़्यादा फ्राई करने से वो कड़वापन आ जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता डेजर्ट में। अब एक कप दलिया डालेंगे। थोड़ा घी निकाल लिया मैंने इसमें। बिना घी के भी आप भून सकते हैं दलिया, पर आज आप हेल्दी टेस्टी दलिया बना रहे हैं इसलिए थोड़ा घी डाल दिया है मैंने। एक गिलास दूध डालेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे। आप चाहे तो दूध में भी बना सकते हैं या केवल पानी में भी बना सकते हैं। दलिया तो वैसे भी बहुत फ़ायदा करता है, बहुत ही हेल्दी होता है और वेट लॉस रेसिपी भी कह सकते हैं इसे आप। दलिया से वेट लॉस भी होता है। आपने दलिया तो बहुत बार बनाया होगा, लेकिन मैंगो के साथ एक बार ज़रूर बनाकर देखें, बहुत ही डिलीशियस बनता है। आप और भी रेसिपी मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ये देखिए अच्छी तरह ये एट्टी परसेंट तक पक चुका है। अब इसमें इलायची पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास केसर हो तो वो भी डाल दें और इसे ढक्कन लगा के रख देंगे जब तक दूसरी तैयारी कर लेंगे। ट्वेंटी परसेंट तक ये अपने आप पक जाएगा। गैस को बंद कर दें। इसे अच्छी तरह मिला देंगे। इलायची पाउडर मिलाने के बाद इलायची से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है दलिया में। ये ठंडा हो चुका हो जाएगा जब तक। ये दशहरी आम का मैंने पल्प लिया है। अब इसमें मिक्सी के ग्राइंडर में डाल देंगे। थोड़ा दूध डालेंगे। ये आपने नोटिस किया, ये मैंने बिना चीनी, बिना गुड़ और बिना मिश्री के बनाया है। बहुत ही बढ़िया टेस्टी हेल्दी मैंगो शेक बनेगा।
ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया दशहरी आम का। इस वक्त दशहरी आम बहुत आ रहे हैं बाज़ार में। अब एक और मैंने आम काट लेंगे, इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए और बीच में डालने के लिए। जो छोटी छोटी बाइट्स आएंगी डेजर्ट में बहुत ही बढ़िया टेस्टी लगेंगी, आपको खाकर बहुत ही मज़ा आ जाएगा। देखने में भी सुंदर लगता है डेजर्ट। ये देखिए जब तक दलिया भी ठंडा हो चुका है, कितना सॉफ्ट हो चुका है देखिए, और खिला खिला सा बना है। अब इसे बोल में निकाल लेंगे। आप इसे बनाकर रख सकते हैं, जब भी मेहमान आए इसे सर्व कर सकते हैं। एक बार ज़रूर बनाएं और बताएं कमेंट बॉक्स में कैसा बना डेजर्ट। ये ड्राई फ्रूट डाल देंगे थोड़े से और थोड़े गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे। मैंगो वाला पल्प डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया कलरफुल लग रहा है। मिठास के लिए मैंने शहद डाला दो चम्मच, आप इसकी मात्रा टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंगो के पीसेज डाल दिए। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे फ्रिज में। ठंडा होने के बाद तो बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया ठंडा होने के बाद क्रीमी बन गया है बिल्कुल। अब इसे सर्व करेंगे सर्विस बोल में। आज मेरे घर मेहमान आए इसलिए मैंने ज़्यादा बनाए। ऊपर से ड्राई फ्रूट डालेंगे, थोड़े मैंगो के पीसेस डालेंगे। लीजिए बनकर तैयार हो गया हेल्दी टेस्टी दलिया मैंगो का डेजर्ट। प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर अधिक से अधिक करें। अगर मेरे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना न भूलें, जिससे आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे। बनाइए, बताइए कैसा बना डेजर्ट। तो मिलते नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.